हेलो फ्रेंड्स, मैं p k singhal geography online classes में एक बार पुनः आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। देखिए विद्यार्थियों, जो पिछले हमारे तीन चार वीडियो हैं वो Rajasthan के भौतिक प्रदेश से संबंधित हैं और मैंने आपको बताया था Rajasthan को चार भौतिक भागों में बांटा जाता है: उत्तरी पश्चिमी रेतीला मैदान, अरावली पर्वत, पूर्वी मैदान और हाड़ौती का पठार। और अपन ने सबसे पहले जो है उत्तर पश्चिमी रेतीला मैदान शुरू किया था। मैंने उसकी सामान्य विशेषताएं आपको बताई थी और मैंने आपको ये कहा था कि जो उत्तर पश्चिमी शुष्क रेतीला मैदान है उसके जो उप प्रदेश हैं, क्योंकि उसको दो भागों में बांटा जाता है, शुष्क प्रदेश और अर्धशुष्क प्रदेश। तो आज के वीडियो में हम शुष्क प्रदेश की विशेषताएं और फिर उसके बाद अर्धशुष्क प्रदेश की विशेषताओं को समझने का प्रयास करेंगे। तो आइए जानते हैं Rajasthan के शुष्क और अर्धशुष्क प्रदेश और उनकी विशेषताएं। देखिए विद्यार्थियों, मैंने आपको ये बताया था, ये, अ, दो वर्षा रेखाएँ बताई थी। एक तो ये मैंने यहाँ पर बताई थी लगभग जो 25 सेंटीमीटर की वर्षा रेखा है, और एक अरावली के सहारे बताई थी 50 सेंटीमीटर की वर्षा रेखा। तो मैंने आपको बताया था कि जो, अ, 25 से कम, अ, अ, वर्षा का क्षेत्र है उसको तो हम बोलते हैं शुष्क प्रदेश, और जो 25 से 50 सेंटीमीटर वर्षा का क्षेत्र है उसको बोलते हैं अर्धशुष्क प्रदेश, है ना। यहाँ वर्षा कम ज़्यादा होती है थोड़ी, यहाँ वर्षा कम होती है, इसलिए इसको शुष्क और अर्धशुष्क प्रदेशों में बांटते हैं। तो ये बात हम कर रहे हैं उत्तरी पश्चिमी रेतीले मैदान की। इसकी सामान्य विशेषताएँ हमने पिछले दो वीडियो में समझी थी। तो आज हम इनके जो दो उपप्रदेश हैं, पहला शुष्क प्रदेश और दूसरा अर्धशुष्क प्रदेश, इसकी सामान्य विशेषताएँ समझने का प्रयास करेंगे और ये देखेंगे कि किस तरह के जो प्रश्न हैं प्रतियोगी परीक्षाओं में आपसे पूछे जा सकते हैं। तो आइए सबसे पहले हम पढ़ते हैं शुष्क प्रदेश के बारे में। इंग्लिश में इसको बोलते हैं एरिड रीजन।
देखिए विद्यार्थियों, ये जो मैप अभी मैंने उसमें बनाया था, इसको वापस से आपको बता रहा हूँ। तो इसमें ये जो प्रदेश है, इसमें जैसलमेर जिला है, ये आपका यहाँ बीकानेर जिला है। यदि हम शुष्क प्रदेश की स्थिति की बात करें, बाड़मेर है, और ये जो जोधपुर है इसका पश्चिमी भाग इसमें शामिल किया जाता है। तो इस तरह से जो है ये क्षेत्र जो है लगभग इस तरह से। तो देखिए इसमें जो बाढ़ बीकानेर का दक्षिणी और पश्चिमी भाग आएगा, दक्षिणी और पश्चिम। ये जो जोधपुर है इसका पश्चिमी भाग आएगा, तो पश्चिमी जोधपुर का भाग, और जो बाड़मेर का उत्तर और पश्चिमी भाग। तो ये इसकी स्थिति है कि जो शुष्क प्रदेश है हमारा, वो जैसलमेर एकमात्र जिला है जो पूर्ण रूप से इस प्रदेश में आता है। बाकी जो है बीकानेर का दक्षिण और पश्चिम का भाग, बाड़मेर का उत्तर और पश्चिम का भाग, जोधपुर का पश्चिम भाग इसमें शामिल किया जाता है। तो ये जो है राजस्थान का शुष्क प्रदेश हो गया, ठीक है। तो ये मैंने आपको ये बताया कि कौन-कौन से ज़िले इसमें स्थित हैं, है ना। हम इसकी बात नहीं कर रहे हैं, केवल इसकी बात कर रहे हैं। तो चार जिलों का क्षेत्र आता है ना, जैसलमेर, बीकानेर, जोधपुर और बाड़मेर, ये ध्यान रखना। और ये क्या है, शुष्क प्रदेश। देखिए शुष्क प्रदेश उसी को कहते हैं जहाँ वर्षा कम होती है। तो देखिए यहाँ जो वर्षा है वो 10 से और 25 सेंटीमीटर के बीच में होती है, और इसको हम 100 मिलीमीटर से 250 मिलीमीटर भी कह सकते हैं, है ना। दूसरे शब्दों में यहाँ पर जो वर्षा होती है वो 100 से 250 मिलीमीटर के बीच में होती है। ये राजस्थान में सबसे कम वर्षा का क्षेत्र है, इसलिए इसको, इसकी जो विशेषताएं हैं, सामान्य विशेषताएं, हम बात कर रहे हैं सामान्य विशेषताओं की, शुष्क प्रदेश की सामान्य विशेषताएं। तो एक तो एक न्यून वर्षा का क्षेत्र है, है ना। देखिए यहाँ पर ये जो भारत पाकिस्तान की सीमा के सहारे जो ये वर्षा रेखा है, ये 10 सेंटीमीटर की वर्षा रेखा और ये हो गई 25 सेंटीमीटर की वर्षा रेखा। तो यदि आपसे इसकी पूर्वी और पश्चिमी सीमा की बात करें तो ये इसकी पूर्वी सीमा कहलाएगी। तो इसकी पूर्वी जो सीमा है वो 50 सेंटीमीटर, सॉरी 25 सेंटीमीटर वर्षा रेखा बनाती है, और ये जो है, है ना, ये पश्चिमी सीमा है। देखिए छोटे-छोटे प्रश्न इस तरह के आ जाते हैं, तो शुष्क प्रदेश की पश्चिमी सीमा 10 सेंटीमीटर की वर्षा रेखा जो भारत पाकिस्तान की सीमा के सहारे है और पूर्वी सीमा 25 सेंटीमीटर की वर्षा रेखा बनाती है। तो 25 से 10 सेंटीमीटर का क्षेत्र है। और देखिए न्यूनतम वर्षा का जो जिला है, न्यूनतम वर्षा का जिला आपको पता है जैसलमेर है, जहाँ लेस देन 10 सेंटीमीटर वर्षा होती है। तो ये Rajasthan का जो शुष्क प्रदेश, शुष्क का मतलब है कम वर्षा, और कम वर्षा के कारण जो है इसको शुष्क प्रदेश कहते हैं। 10 से 25 के बीच होती है और सबसे कम वर्षा का जिला जैसलमेर इसी क्षेत्र में स्थित है। और देखिए यहाँ पर जो है 60% भाग पर विद्यार्थियों, 60% भाग पर क्या है, यहाँ पर रेत के टीलों का विस्तार है। ये प्रश्न आरएएस और टीचर्स के कई परीक्षाओं में आया हुआ है कि शुष्क प्रदेश के शुष्क प्रदेश के कितने प्रतिशत भाग पर रेत के टीलों का विस्तार पाया जाता है? 60% पर, 100% पर नहीं है। कुछ क्षेत्र हैं, बस्तियां भी बसी हुई हैं, झीलें भी हैं, नदी का क्षेत्र भी है, है ना। तो इस तरह से सारे क्षेत्र में रेत के टीले नहीं है। पश्चिमी शुष्क प्रदेश के 60% भाग पर हमें सैंड ड्यून्स, रेत के टीले, बालू का स्तूप पाए जाते हैं। और देखिए क्या है, जब वर्षा कम है तो न्यून वनस्पति है ना, तो Rajasthan में सबसे कम वनस्पति का क्षेत्र भी पश्चिमी क्षेत्र है जो शुष्क प्रदेश के अंतर्गत आता है, है ना। घास वगैरह, झाड़ियाँ, बिखरे हुए पेड़ आदि ऐसे पाए जाते हैं। देखिए डॉक्टर ब्लदी मोर कोपेन का नाम आपने सुना होगा, इन्होंने विश्व को जलवायु प्रदेशों में बांटा है। तो इन्होंने इस क्षेत्र को बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू जलवायु के अंतर्गत रखा है। तो ये पूछ सकते हैं कि Rajasthan के शुष्क प्रदेश की जलवायु किसके नाम, किस नाम से जानी जाती है? तो बी डब्ल्यू एच, बी का मतलब होता है मरुस्थलीय। कोपेन ने विश्व में जहाँ जहाँ भी मरुस्थलीय जलवायु है उसके लिए बी शब्द का प्रयोग किया है। तो इसका पूरा नाम यदि हम कहें तो मरुस्थलीय गर्म शुष्क जलवायु, ये इसको नाम दिया जाएगा, मरुस्थलीय गर्म शुष्क जलवायु। तो ये B W H W type की जलवायु में आता है। और देखिए जो शुष्क प्रदेश है यहाँ पर तेज हवाएं चलती हैं, Rajasthan में तेज हवाएँ कहाँ चलती हैं? शुष्क प्रदेश में। और इनकी जो दिशा है दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व की ओर होती है। और इसीलिए हम कहते हैं, और यही दक्षिण पश्चिमी मानसून, क्योंकि इधर से आती हैं ये हवाएँ, इस क्षेत्र में इधर से आती हैं। Rajasthan में ये अरब सागर साइड से मानसून आते हैं, आपको पता है, पूरे Rajasthan में इधर भी। और एक बंगाली खाड़ी की शाखा भी आती है, पर यहाँ बात हम इसकी कर रहे हैं। तो ये हवाएँ जो हैं बहुत तेज़ गति से चलती हैं और इनका जो तेज़ गति से चलने का जो समय है विद्यार्थियों, वो है मार्च से जुलाई, मार्च से जुलाई के बीच में, है ना। मार्च से जुलाई में हवाएं बहुत तेज़, क्योंकि ये दक्षिण पश्चिमी जो हवाएं हैं ये मार्च से जुलाई के बीच जो है इस क्षेत्रों में बहुत तेज़ गति से चलती हैं। और इस समय जो रेत के टीले हैं उनका विस्तार भी होता है। मरुस्थल का विस्तार जो है सबसे ज़्यादा मार्च से जुलाई के बीच में ही होता है। इसको हम बोलते हैं March of the desert, march of the desert. एक शब्द है, कभी-कभी आ जाता है ये, मार्च ऑफ द डेजर्ट मतलब मरुस्थल का विस्तार। इसका मतलब हुआ मरुस्थल का, मरुस्थल का विस्तार। तो Rajasthan में मरुस्थल के विस्तार को क्या कहते हैं? मार्च ऑफ द डेजर्ट, है ना। पलायन, आगे बढ़ना, रेत के टीलों का आगे बढ़ना। तो मार्च से जुलाई में इस क्षेत्र में बहुत तीव्र हवाएं चलती हैं। इन्हें दक्षिण पश्चिम मानसूनी हवाएं भी कहते हैं। और ये जो कच्छ का रण क्षेत्र है, इससे भी ये रेत को उड़ाकर यहाँ पर ले आती हैं और यहाँ पर बिछा देती हैं। तो देखिए यहाँ पर जो है ये इसकी विशेषताएं हैं, तो एक बार और समझ लें। देखिए शुष्क और अर्ध शुष्क प्रदेश 25 सेंटीमीटर से कम शुष्क प्रदेश, 25 से 50 अर्ध शुष्क प्रदेश। हम बात कर रहे हैं शुष्क प्रदेश की, तो शुष्क प्रदेश जैसलमेर जिले में है ना, कौन कौन से जिलों में देखिए आप, है ना, जैसलमेर जिला, बीकानेर जिला, जोधपुर जिला और बाड़मेर, चार जिले आपको याद रखना। पर ये ध्यान रखना है कि संपूर्ण जिला तो एक ही है जैसलमेर, बाकी बीकानेर का दक्षिण और पूर्वी भाग, सॉरी दक्षिण पश्चिम भाग, जोधपुर का ये पश्चिमी भाग जो है ना, इसमें ये जो यहाँ पर आपको ध्यान है ये फलोदी वाला क्षेत्र है, फलोदी, पश्चिमी जोधपुर के मैप पर आप देखिए फलोदी आपको मिलेगा। तो फलोदी वाला जो क्षेत्र है वो इसमें आता है। बाड़मेर का उत्तर और पश्चिमी भाग इसमें आता है। और 25 सेंटीमीटर से 10 सेंटीमीटर के वर्षा का क्षेत्र है। 10 सेंटीमीटर इसकी पश्चिमी सीमा बनाती है, 25 सेंटीमीटर वर्षा रेखा पूर्वी सीमा बनाती है, है ना। इस तरह से ये राजस्थान के पश्चिमी भाग में फैला हुआ है। न्यूनतम वर्षा का जिला जैसलमेर है, जहाँ 10 सेंटीमीटर से भी कम वर्षा होती है। इस क्षेत्र के 60% भाग पर रेत के टीलों का विस्तार पाया जाता है, है ना। ये प्रश्न कई बार आया हुआ है। ये न्यून वनस्पति का क्षेत्र है क्योंकि वर्षा कम होती है। बिखरी हुई घास, झाड़ियाँ, पेड़ पेड़ ऐसे बिखरे हुए पाए जाते हैं। डॉक्टर कोपेन ने इसको बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू जलवायु में वर्गीकृत किया है। इसका मतलब मरुस्थली गर्म शुष्क जलवायु। बी का मतलब है मरुस्थली जलवायु। और यहाँ तेज हवाएं चलती हैं जो दक्षिण पश्चिम से चलती हैं और ये मार्च से जुलाई में सबसे ज़्यादा चलती हैं। और इसी समय रेत के टीलों का विस्तार होता है और इसको कहते हैं मरुस्थल का आगे बढ़ना, और ये मार्च ऑफ द डेजर्ट के नाम से जाना जाता है। देखिए विद्यार्थियों, इसका स्क्रीनशॉट खींच लीजिए, फिर मैं इसकी और विशेषताएं आपको बताऊंगा। देखिए विद्यार्थियों, जो शुष्क प्रदेश है उसके पुनः दो भाग हैं। एक तो इसका है बालू का मुक्त प्रदेश और दूसरा है मरुस्थली। तो शुष्क प्रदेश को पुनः दो भागों में बांटा जाता है। बालू का मुक्त प्रदेश फ्री फ्रॉम सैंड ड्यून्स, जहाँ पर सैंड ड्यून्स नहीं है, है ना, और एक डेजर्ट मरुस्थली जहाँ पर रेत के टीले ही टीले पाए जाते हैं। तो इस तरह से इसको दो भागों में हम बांटते हैं। तो देखिए देखिए मैं केवल ये इधर वाला हिस्सा ही बना रहा हूँ।
तो इसमें देखिए ये शुष्क प्रदेश है और इसके दो भाग हैं, है ना। तो यहाँ पर देखिए ये जैसलमेर में एक जगह है पोकरन, और ये जोधपुर में मैंने आपको बताया था फलोदी है, और एक ये बाड़मेर में एक जगह है बालोतरा, है ना, सब आप जानते हैं स्थान। तो यदि हम इन तीनों को मिला दें तो ये जो त्रिकोणात्मक क्षेत्र है, और ऐसा नहीं कि इसके और आसपास का भी क्षेत्र है, तो ये जो सारा क्षेत्र है, है ना, इसको हम बोलते हैं बालुका मुक्त प्रदेश। तो ये वो क्षेत्र है जहाँ पर कुछ बस्तियाँ हैं, है ना, और छोटे छोटे ओएसिस वगैरह पाए जाते हैं, है ना, खेती होती है, खजूर के पेड़ वगैरह मिलते हैं। तो यहाँ पर रेत के टीले नहीं हैं कंपैरेटिवली। और जो चारों तरफ है इसके, इस क्षेत्र के चारों तरफ जगह जगह रेत के टीलों का विस्तार पाया जाता है। इसको हम बोलते हैं मरुस्थली। तो ये एक प्रदेश हो गया और दूसरा ये हो गया। तो विद्यार्थियों, जो पश्चिमी शुष्क प्रदेश है इसके दो भाग हैं। बीच का जो क्षेत्र है जो बालू का, जहाँ टीले नहीं है बेसिकली जैसलमेर और बस्तियाँ बसी हुई हैं, और आसपास जो है रेत के टीले ही टीले पाए जाते हैं। तो इसके हम इस तरह से दो भाग करते हैं। तो पहला जो है बालू का मुक्त प्रदेश, और इसकी विशेषताएं समझेंगे। है ना, इसी को मैं थोड़ा सा बड़ा करके इधर बना लेता हूँ, और वैसे यहीं पर है, ज़रूरत नहीं है बनाने के। इसमें देखिए क्या क्या विशेषताएं हैं इसकी, देखिए आप, है ना। ये बालू का मुक्त प्रदेश, ये क्या है, पथरीला मरुस्थल, इसको हम क्या बोलते हैं, पथरीला मरुस्थल। यहाँ पर जो है जगह जगह चट्टाने, कंकड़ पत्थर, है ना, स्टोन्स वगैरह पाए जाते हैं, और रेत के टीलों का इतना विस्तार नहीं है। तो आपसे पूछे राजस्थान में पथरीला मरुस्थल कहाँ पाया जाता है, शुष्क प्रदेश में या पश्चिमी राजस्थान में, है ना, किन क्षेत्रों में, तो ये पोकरन और फलोदी और बालोतरा के बीच में। जिलों की दृष्टि से, है ना, जैसलमेर है, बाड़मेर है और जोधपुर, पर इसका ज़्यादा भाग जो है जैसलमेर और बाड़मेर में, इसलिए इसको जैसलमेर बाड़मेर का पथरीला मरुस्थल भी कहते हैं। तो ये क्षेत्र जो है, और इसका एक नाम भी है, इसको क्या बोलते हैं? हमादा। इसको क्या कहते हैं? हमादा। तो कभी आपसे पूछे हमादा क्या है विद्यार्थियों, तो पश्चिमी क्षेत्र में पथरीले मैदान को हमादा कहते हैं। देखिए जब ये मिला जुला होता है, बीच में पथरीला क्षेत्र आ गया, फिर रेत आ गई, तो इसको क्या इस तरह से क्लासिफाइड किया गया है कि देखिए यदि बीच में पथरीला क्षेत्र है उसको तो हम कहेंगे हमादा। हमें हमादा समझ में आ गया ना, पथरीला मरुस्थल, ठीक है। और अब इसके बाद चारों तरफ जो है, मान लो अगर रेत मरुस्थलीय क्षेत्र फैला हुआ है तो एकदम तो ऐसा नहीं है कि रेत का विस्तार आ जाएगा, बीच में कुछ ऐसा भी क्षेत्र आएगा जहाँ पत्थर वगैरह थोड़े ख़त्म होंगे और रेत का भी प्रभाव रहेगा, तो मिक्स मिश्रित क्षेत्र आप कह सकते हो। तो इसके चारों तरफ का विद्यार्थियों जो मिश्रित क्षेत्र आएगा जहाँ पर रेत के साथ साथ मरुस्थली है ना, इसका विस्तार भी हुआ, तो इसको हम बोलते हैं रेग। रेग का मतलब है मिश्रित मरुस्थल। रेग का मतलब क्या है? मिश्रित मरुस्थल। तो हमादा के आसपास का जो क्षेत्र है वो मिश्रित मरुस्थल के नाम से जाना जाता है। और फिर उसके भी जो बाहर की बात करें हम, तो वो फिर रेत के टीले टीले ही देखने को मिलेंगे हमें। तो ये वो क्षेत्र है जहाँ पर आपको रेत के टीले ही टीले दिखाई देंगे। तो इस तरह से इसको तीन तरह के मरुस्थलों में डिवाइड, टाइप ऑफ डेजर्ट्स की बात करें हम, तो ये जो है जिसमें है ना टीले ही टीले मिलेंगे, तो इसको हम बोलते हैं इर्ग या अर्ग भी बोल देते हैं। ये अरबी भाषा का शब्द है और इसका मतलब होता है परिवर्तनशील रेत। हवाएं जहाँ तेज चलती हैं, जहाँ टीले परिवर्तित होते हैं, परिवर्तनशील क्षेत्र है जहाँ पर टीले ही टीले पाए जाते हैं। तो बीच का क्षेत्र जो है हमादा कहलाएगा, फिर आसपास मिश्रित मरुस्थल आएगा, उसको रेग कहेंगे, और फिर इर्ग आएगा, है ना। तो इर्ग मतलब इस क्षेत्रों में यदि देखें तो इधर से चलें तो ये पथरीला मरुस्थल, फिर बीच में आएगा थोड़ा सा रेग, और फिर लास्ट में ये रेत के टीले ही टीले, भारत पाकिस्तान की सीमा तक टीलों का विस्तार। तो ये इस तरह से मरुस्थल को तीन भागों में बांटा जाता है। तो पथरीला मरुस्थल हमादा, मिश्रित मरुस्थल रेग, और फिर ये आपका इर्ग। तो ये कौन सा क्षेत्र है? बालुका मुक्त प्रदेश, इसको क्या कहा? पथरीला मरुस्थल। और देखिए विद्यार्थियों, यहाँ पर एक नाम सुना होगा आपने, लाठी श्रृंखला, बहुत फेमस है ये। लाठी एक जगह है जिसके कारण इसके आसपास के क्षेत्र को लाठी श्रृंखला कहते हैं। तो ये देखिए मोहनगढ़ है जैसलमेर में, मोहनगढ़ से और पोकरण के बीच, ये दोनों स्थान जैसलमेर ज़िले में है। तो मोहनगढ़ से लेके और जो पोकरण के बीच की जो पट्टी है इसको ही लाठी श्रृंखला कहते हैं। और ये जो लाठी श्रृंखला है ये क्या है? भूगर्भिक जल की पट्टी। It is a belt of underground water. तो कई बार एग्जाम में पूछा जाता है कि लाठी श्रृंखला किसको कहते हैं, तो ये भूगर्भिक जल की पट्टी है। यहाँ पर अंडरग्राउंड वाटर है। वैसे तो मरुस्थलीय क्षेत्र है और पानी भूगर्भिक जल बहुत गहरा होता है, परंतु इस क्षेत्र में जल सतह के काफ़ी निकट है। और ऐसा इसलिए है क्योंकि यहाँ पर अवसादी चट्टानें हैं। अवसादी चट्टानें, कौन सी अवसादी चट्टानें हैं यहाँ पर? चूना पत्थर और बालू का पत्थर, लाइमस्टोन एंड सैंडस्टोन। तो देखिए विद्यार्थियों, इस क्षेत्र में अवसादी चट्टानें, इसको सेडिमेंट्री रॉक्स बोलते हैं। और ये कैसी होती हैं? इसमें जल भरा होता है, जल भरा, इसको बोलते हैं जलज चट्टानें, जलज चट्टान जिसमें जल भरा होता है। रंध्रमयी, रंध्रमयी चट्टानें, इसमें पोरस होती हैं, छिद्र होते हैं और उसमें पानी भरा होता है। और ये चट्टानें इसलिए हैं क्योंकि यहाँ बहुत पहले समुद्री भाग था और उसमें जो है ये चट्टानें आज भी जो है इसमें जो है पानी भरा हुआ है। और ये जो है देखिए कौन से समय की हैं, टर्शरी, ये पूछ सकते हैं कई बार, और प्लीस्टोसीन युग की, तो ये जो चट्टानें हैं, टर्शरी और प्लिस्टोसीन काल की हैं। तो टर्शरी और प्लिस्टोसीन काल की अवसादी चट्टानें यहाँ पर पाई जाती हैं, सेडिमेंट्री रॉक्स हैं, ये पोरस होती हैं, छिद्रमयी होती हैं, रंध्रमयी होती हैं, जलज होती हैं, इसमें पानी भरा होता है और इस सतह के काफ़ी निकट हैं। इसलिए यहाँ पर जो है ये इस भूगर्भिक जल की पट्टी को जो है, क्योंकि लाठी क्षेत्र है पास में, इसे लाठी श्रृंखला क्षेत्र क्या है, पर्यावरण की दृष्टि से एक महत्वपूर्ण क्षेत्र है जिसको भूगर्भिक जल की पट्टी के नाम से जाना जाता है। और ये चट्टानें कौन सी हैं, कौन सी चट्टानें पूछ सकते हैं, चूना पत्थर और बालू का पत्थर कब की बनी हुई हैं, टर्शरी काल और प्लिस्टोसीन काल की। और देखिए जब जल है तो जल के कारण क्या होगा विद्यार्थियों, घास होगी। जल में क्या होगी, घास। तो इस क्षेत्र में क्या है, सेवन घास। राजस्थान में सेवन घास का सबसे बड़ा क्षेत्र जो है जैसलमेर जिला है। और ये वो घास है जिस पर यहाँ का जो पशुधन है आधारित है। ये लवनी पौष्टिक घास है बहुत ज़्यादा। और ये जो गोडावन है, पक्षी यहाँ पर मिलता है। यहाँ पर जो राठी और थार पारकर जो गाय की नस्लें हैं, जो राजस्थान में दूध देने के लिए फेमस हैं, वो सेवन घास को खाती हैं। तो आप देखिए जल है, जल के कारण क्या है, सेवन घास है। और सेवन घास पर आधारित क्या हो गया आपका, गोडावन, जो यहाँ का राज्य पक्षी भी है, है ना। इसके अलावा राठी, थार, पारकर, दुधारू नस्लें सब ये इसी घास पर आधारित है। तो आप देखिए पारिस्थितिकी संतुलन का कितना अच्छा उदाहरण यहाँ पर मिलता है लाठी श्रृंखला में कि यहाँ मरुस्थलीय क्षेत्र में अवसादी चट्टानें हैं जो जलज हैं, रंध्रमयी हैं, ये टर्शरी और प्लिस्टोसीन युग की हैं। इसमें पानी है, पानी सतह के निकट है, इसलिए इसमें सेवन घास है। सेवन घास के कारण यहाँ गोडावन और राठी थारपुर जैसे पशुओं इस पर आधारित है। तो ये एक प्रकार से मरुस्थलीय क्षेत्र में पारिस्थितिकी संतुलन का पारस्थितीय पारिस्थितिकीय संतुलन का एक अच्छा उदाहरण माना जा सकता है। तो ये जो है पारिस्थितिकी संतुलन का उदाहरण यहाँ देखने को मिलता है। जल, जल के ऊपर सेवन घास और फिर ये गोडावन पक्षी। तो ये जो आपका शुष्क प्रदेश में जो बालू का मुक्त प्रदेश है, यहाँ रेत के टीलों का विस्तार नहीं मिलता। ये पोखरन, बालोतरा, फलोदी के बीच में स्थित है। यहाँ पथरीला मरुस्थल है, है ना, और पथरीला मरुस्थल को हमादा कहते हैं। हमादा के आसपास फिर मिश्रित मरुस्थल है, इसमें रेत भी थोड़ी मिल जाती है। और फिर इर्ग है जो एक प्रकार से महान मरुस्थलीय वाला क्षेत्र है। और लाठी श्रृंखला मोहनगढ़ से पोखरन के बीच भूगर्भिक जल की पट्टी है और इस पर सेवन घास, गोडावन, राठी, थारपारकर आदि पशु आधारित हैं। ये अवसादी चट्टानें जो हैं चूना पत्थर और बालू का पत्थर हैं, टर्शरी और प्लिस्टोसीन युग की बनी हुई है।
और देखिए विद्यार्थियों, यहाँ पर एक है चांदन नलकूप, है ना। ये क्या है? मीठे जल का, यहाँ पर इसके नीचे काफ़ी बड़े पैमाने पर मीठा, मीठे जल का क्षेत्र। जैसलमेर जिले में चांदन नलकूप है जो मीठे जल का क्षेत्र है, और यहाँ पर इसमें मीठा जल आता है और इसको मीठे जल के कारण थार का घड़ा भी कहा जाता है। तो आपसे पूछे थार का घड़ा किसको कहते हैं? चांदन नलकूप को। तो देखिए विद्यार्थियों, ये बीच का क्षेत्र बहुत इंपॉर्टेंट है। एक तो पथरीला जो मैंने बताया आपको, देखिए है ना, ये क्या है? पथरीला रेगिस्तान, जिसको क्या बोलते हैं? हमादा। इसके आसपास मिश्रित आएगा और फिर ये जो ग्रेट इंडियन डेजर्ट वाला पार्ट है ये इर्ग कहलाएगा, है ना, इस क्लासिफिकेशन के हिसाब से। ये जैसलमेर में पोखरण से, बाड़मेर में बालोतरा से और पश्चिम में जोधपुर के फलोदी के बीच में स्थित है, है ना, ये मैंने बता दिया। और इसका ज़्यादा विस्तार जैसलमेर बाड़मेर ज़िले में है। लाठी श्रृंखला ये यहाँ पर है, मोहनगढ़ से पोखरण के बीच में एक भूगर्भिक जल की पट्टी है। ये पारिस्थितिकी संतुलन का उदाहरण है, क्योंकि यहाँ जल के कारण सेवन घास है और उस पर गोडावन, राठी, थारपारकर जैसे पशु आधारित हैं। और ये पूछ सकते हैं ये कौन से काल की चट्टानें हैं, उस आदि टर्शरी और प्लीस्टोसीन युग की हैं। तो ये जो हमने भी बात करी ये इस क्षेत्र की बात करी। अब इसके बाद जो दूसरा भोग इसका जो प्रदेश है मरुस्थली या आसपास का, इसकी चर्चा करेंगे। इसका एक स्क्रीनशॉट खींच लीजिए। देखिए स्टूडेंट्स, आपने इसका स्क्रीनशॉट ले लिया होगा और देखिए बहुत बड़ा टॉपिक है। मैं ये भी नहीं चाहता कि ज़रा से टॉपिक पे सारी चीज़ें आपको जो है उसमें इतनी बातें होती हैं, अगर मैं उसको एक ही वीडियो में डाल दूँगा तो आपको अच्छे समझ में नहीं आएगी। तो इसके जो शुष्क प्रदेश के आपको पता है दो भाग हैं। पहला भाग जो है वो अपन ने बालू का मुक्त प्रदेश और दूसरा है मरुस्थली। तो ये जो वीडियो है ये बालू का मुक्त प्रदेश पर है और इसमें क्योंकि बहुत सारी बातें हो गई हैं तो अब जिसका नेक्स्ट वीडियो जो है वो मैं मरुस्थली क्षेत्र के ऊपर बनाऊंगा। इसलिए आज तो इतना ही, ठीक है, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.